अस्सलाम वालेकुम। आज मैं अभी tunnels पे आ गया हूँ अपने और इस वक्त मौसम तकरीबन शाम का टाइम है, तीन बजे का, चार बजे का, और ढाई बजे तक बहुत शदीद धुंध थी यहाँ पे और अब जो है वो कुछ धुंध कम हुई है और अब इस वक्त हमने tunnels एक ओपन की है और इसको मैं देखता हूँ और अभी तक जो चीज़ नज़र आ रही है वो तो ये है कि flowering जो हम एक्सपेक्ट कर रहे थे एक दफ़ा के स्टार्ट होनी चाहिए तो वो स्टार्ट हो गई है अल्हम्दुलिल्लाह। तो साथ ही थोड़ा टाइम है तो मैं आपको चेक कराता हूँ कि क्या क्या प्रोग्रेस हुई है टनल। नहीं जी, ये मैं टनल में आ गया हूँ और अब आप देख रहे हैं माशाल्लाह इस दफ़ा काफ़ी ग्रीन और अच्छे बड़े हुए हुए हैं प्लांट्स। और जो सबसे मज़े की चीज़ है वो ये जो येलो स्पॉट्स आपको नज़र आ रहे हैं ना सारे, ये माशाल्लाह फ्लावर्स हैं अल्हम्दुलिल्लाह। और इसको मैं आपको ये देखें, एक प्लांट ये है साथ ही जो ये मैं आपको दिखाता हूँ। इसमें ये देखें, ये जो है इसका एक फ्लावर का पार्ट है, इसका ये जो पार्ट है ये इसको ये कैप्सूल कहते हैं जो मतलब अब आम वर्ड में है, और ये वो चीज़ है जो कि ग्रो करके खीरा बनेगी और ये उसका फ्लावर है साथ। तो ये देखें माशाल्लाह इस प्लांट में ना काफ़ी अच्छी flowering है, यहाँ पे, यहाँ पे और यहाँ पे, ये देखें। और इसी तरह इसके अगर आप मैं आपको मज़ीद दिखाता हूँ, ये सारे के सारे भी इसकी flowering हुई हुई है। और दूसरा ये है कि इसको ज़ाहिर बात है कि ये जाल के अंदर अब हम आ, कर देंगे, उससे ये होगा कि ये जब ऊपर जाएंगे प्लांट्स तो ये जो हमारा नेट है इसके अंदर ये अपने आप को चलाते जाएंगे और कुछ हम इनको सपोर्ट करेंगे कि जिस तरह अगर ये प्लांट कुछ बाहर आया हुआ है तो हम इसको भी कोशिश करेंगे कि हम इस तरह करके इसको जाल के अंदर करते जाएं ताकि ये अपने जाल से सपोर्ट लेता जाए और ऊपर चलता जाए। ये लीजिए, अब हम इस टनल में थोड़ा सा मैं आपको आगे मूव करके दिखाता हूँ। अभी वो जो शुरू वाले प्लांट्स थे उनमें flowering बेहतर थी, लेकिन यहाँ पे भी आप देख रहे हैं कि ये छोटे छोटे डेवलप हो रहे हैं इसके साथ, ये जो कैप्सूल जिनको ये कहते हैं, और साथ आगे जो है इसके फ्लावर है जो कि मतलब स्टार्ट हो जाएगा ग्रो करना। तो इसके साथ साथ जैसे अब ये बड़े होते जाएंगे तो साथ ही फिर इनके खीरे लगने शुरू हो जाएंगे और यही जो कैप्सूल है यही बड़ा होके जो है बेसिकली खीरा बनेगा। ये देखें, ये एक प्लांट जो है ना बाहर ही पड़ा हुआ है नेट से, ये नेट इधर जा रहा है और ये जो प्लांट है इसने उसके अंदर अपने आप को फिक्स नहीं किया, ये बाहर आ गया। तो इस तरह के कुछ प्लांट्स और भी हैं टनल में जिसमें उनको हमने ये करना है कि कल जो भाई ने आना है तो उन्होंने आके इनको अब सारे को नेट के अंदर करना है ताकि ये नीचे चलने की बजाय इस तरह ये बेलें जो हैं इन नेट के ऊपर आ जाएं और फिर ऊपर चलें। अच्छा, ये था एक छोटा सा ओवरव्यू जो कि मैंने इसका आपको दिखाया खीरे की टनल का। तो इसमें तो माशाल्लाह flowering स्टार्ट हो गई है, छोटे छोटे वो कैप्सूल्स है या जो छोटे खीरे हैं वो भी बनने शुरू हो गए हैं। तो अब आहिस्ता आहिस्ता अल्लाह करे इंशाल्लाह ये ग्रो होंगे। तो नेक्स्ट टाइम नेक्स्ट वीक देखते हैं कि कितना ग्रोथ बेहतर होती है। अब मैं आपको वो जो पिछली बार मैंने बताया था आपको कि आम के पौधों का, उसकी ज़रा मैं आपको एक दो चीज़ें दिखाता हूँ। नहीं जी, ये है अमरूद का पौधा। इसमें जो इनपुट था वो ये था कि इसके नीचे जो ज़मीन है उसका जो जहाँ पे पानी लगाने का जो बेसन है उसको थोड़ा बड़ा किया जाए और उसको हमने बड़ा कर दिया है और उसके बाद इसको साफ़ कर दिया है, ऐसी गोडी थोड़ी सी कर दी है। और तीसरा ये है कि लेकिन इस पर प्रॉब्लम ये है कि इसमें जो प्लांट्स हैं ना उसमें जो मसला आता है ना वो यही है कि इसका फल हमें नहीं बचता, ये फल सारा जो है परिंदे शरिंदे खा के तो फ़ारिग कर देते हैं, लेकिन फिर भी ठीक है, चलें जो भी खा रहा है तो स्वाब तो मिल रहा है। अच्छा ये है वो जो आम का पौधा है ना। अच्छा इसके बारे में दो तीन इनपुट्स जो बड़ी ज़रूरी हैं। एक तो ये है कि जब आप इसको लगाएं, हमने ये साल ही प्लांट किया है इसको ना, तो इसके साथ ये जो नीचे जिसमें ये आ, जो ये आ, मतलब पत्ते से हैं जिसके अंदर ये बांधा होते हैं इसकी जड़, इसको रिमूव करना चाहिए। हमने नहीं रिमूव किया, गो के मैंने काफ़ी एक्सपर्ट माली को बुलाया था, लेकिन माली ने इस जड़ को उसके साथ ही लगा दिया था। तो उसमें यह है कि ये डिके करता है और फिर ये डिके करके ना एक सॉर्ट ऑफ बेड बन जाता है, या क्या कहते हैं आप कि जहाँ पे बैक्टीरिया और ये फंगस ग्रो करनी शुरू कर देती है। तो जब भी आप आम का प्लांट लगवाएं तो ये मेक श्योर करें, बेशक मालिक जो भी मर्ज़ी कह रहा हूँ, तो ये जो इसके साथ जड़ के साथ जो उन्होंने बांधा होता है ना पत्ते से, उनको हमेशा निकलवा दें, यानी कि और उसकी बजाय आप सिंपल उसको उतरवा के लगवाएं, ताकि क्योंकि पानी के बाद गलने के बाद उसमें जो है ना फंगस वगैरह ये चीज़ें स्टार्ट हो सकती हैं। अब इसमें टेक्निक क्या करनी होती है, क्योंकि ये सेंसिटिव पौधा है, तो इसमें हम ये क्या करते हैं कि एक इस तरह की लकड़ी लगाते हैं। लकड़ी के ऊपर फिर हम ये एक जो बैग है वो इसके ऊपर डाल देते हैं सर्दी से बचाने के लिए। इस बैग में एक इस तरह का जो सुराख है, ये जो किया हुआ है, ये करना पड़ता है हमें। और ये इसलिए होता है कि इसमें से जो गैसेस वगैरह है ना, जो ख़तरनाक अंदर डेवलप हो जाती हैं, या तो मेरा ख्याल, मेरा तो अपना अंदाज़ा है कि ऑक्सीजन ही डेवलप हो जाती होगी इसके अंदर, तो वो चूँकि पौधे के लिए अच्छी नहीं है, तो उसको यहाँ से एग्जॉस्ट मिलता रहता है। इस जो सुराख है उसकी जो डायरेक्शन है वो आपकी बड़ी इंपॉर्टेंट है कि Multan में चूँकि जो ठंडी हवाएं हैं वो क्वेटा वाली साइड से आती हैं, और जो क्वेटा है वो वेस्ट और नॉर्थ साइड पे है, मतलब वेस्ट नॉर्थ वाली साइड से बचाना होता है, तो इसका जो डायरेक्शन है उसको हम साउथ ईस्ट की तरफ कर देते हैं, ताकि इस ये जो साउथ ईस्ट डायरेक्शन है उससे ये होगा कि जो ठंडी हवा है जो कि इस डायरेक्शन से आनी है, तो वो फिर इस साइड से हम चूँकि सुराख नहीं देते तो वो अंदर एंटर नहीं हो सकती, और लेकिन जो एग्जॉस्ट है वो इस साइड से चलता जाता है। और इसको फिर हम इसी तरह ढांप के रखते हैं, ताकि ये जिस तरह हमने एक लकड़ी लगाई हुई है, और ये जो लकड़ी है इसके ऊपर इस जो बोरी है उसका सपोर्ट आ जाता है, और वो सपोर्ट आने की वजह से फिर ये होता है कि प्लांट के ऊपर डायरेक्ट प्रेशर नहीं आता। और ये देखें आप mashAllah जो प्लांट है वो अभी तक अल्हम्दुलिल्लाह बचा हुआ है।
ये एक हमने ना खाली सी बनवाई है जो कि हमारे जहाँ प्लांट्स लगे हुए हैं, दरख्त लगे हुए हैं, उसके और ज़मीन के दरमियान में करके ये देखिए इस जगह पे। तो अब उससे ये होगा कि ये जो जगह है हमारे पास ना, जो दीवार से लेके यहाँ तक है, ये जगह खाली है। यहाँ पे हमारे पास प्लांट्स हैं कुछ जो हमने लगाए हैं पूरी की पूरी लेन में। तो इसमें अब हमारा प्लान ये है कि ये जो खाली है ना, इसके इस साइड पे जो हमारी ये वाली साइड है, ये इस तरफ हम ना तरबूज़ का बीज लगा दें और हलवा कद्दू का, पेठे का, इस तरह के बेलों का, ताकि वो इस जगह से हो के फिर ये इधर को, ये जो सारे का सारा एरिया हमारा ज़ाया हो रहा है ना, यहाँ पे हम इन इस बेड के तौर पे यूज़ कर लें उन बेलों के लिए, ताकि ये जगह भी हमारी फिर यूटिलाइज़ हो जाए। लें जी, ये है आज का सारी हमारी डिस्कशन और उम्मीद है आप लोगों को पसंद आई होगी। बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह, अल्लाह हाफ़िज़।